अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel Faiz Ansari Nisha rasoi. आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती है निशा। तो आज मैं बना रही हूँ माशाल्लाह बहुत प्यारी सी रेसिपी, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत यूनिक सी रेसिपी जो आप सभी को पसंद आने वाली है। तो स्पाइसी खाना किसको पसंद नहीं होता, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सभी को अच्छा लगता है चटपटा खाना। बच्चे थोड़े बहुत नहीं खाते, लेकिन आज जो हम मैं बना रही हूँ रेसिपी वो है momos chutney recipe. तो चलते हैं, बातें तो होती रहेंगी। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने ले लिए हैं टमाटर। तो कम ज़्यादा आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं, फिर भी मैं आपको बता दूँ मैं आधा किलो मोमो चटनी बना रही हूँ। तो आधा किलो में तो उसके हिसाब से यहाँ पर मैंने मिर्चें ले ली हैं, आठ कम से कम आठ मिर्चें हैं, आठ से नौ लगा लें, और दो बड़ी लहसुन की कलियाँ ले ली हैं मैंने। सबसे पहले यहाँ पर हम टमाटर के जो ऊपर की ये आई होती है ना, ये ऊपर का जो हिस्सा होता है इसे निकाल देंगे ताकि ये अच्छी नहीं लगती है जब वो चटनी के अंदर आती है तो थोड़ा सही भी नहीं लगता। तो यहाँ पर हम इसका ऊपर का हिस्सा निकाल देंगे, यानी कि टमाटर की आई निकाल देंगे। हम इसे टमाटर की आई कह सकते हैं। तो ऊपर की आई निकाल ली क्योंकि टमाटर को हमें बस ऐसे ही कट करके डालना है। और आज की स्किन हम अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसकी स्किन निकाल सकते हैं, क्योंकि स्किन मुझे भी पसंद नहीं है तो टमाटर की स्किन मैं भी निकाल दूँगी, वरना आप बगैर स्किन के भी आप ऐसी बना सकते हैं। वो ग्राइंडर जाल में आप पीस लें, फिर उसे छान लें मोमो चटनी को। तो दूसरा आपके पास तरीका यह है, या फिर आप स्टार्टिंग में ही मोमो चटनी की जब हम बनाते हैं तो इसकी स्किन अपने आप निकल जाती है जब हम इसे बॉईल करते हैं। तो यहाँ पर मैंने इससे पहले एक मोमो चटनी की रेसिपी आपके साथ शेयर करी थी, यहाँ मैं दूसरी चटनी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो आप चाहें वहाँ जाकर देख सकते हैं, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने रख लिया पानी, गैस को कर लेते हैं ऑन। अब यहाँ पर अपने जो टमाटर हैं सारे इसके अंदर ऐड कर देते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो मैंने बीच में से कट कर लिया है टमाटर को ताकि ये अच्छे से पक जाए। यहाँ मैं कुक करना है पूरा हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ पे जैसे टमाटर को हम अच्छे से गला लेंगे। आप चाहें तो ये स्टेप आप कुकर में भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा टाइम नहीं लगाते। कुकर के अंदर जल्दी काम हो जाता है, इसके अंदर भी जल्दी काम हो जाता है। अगर जितने टमाटर, ये टमाटर पे डिपेंड करता है, टमाटर कच्चे टाइप के हैं थोड़ा टाइम कम लगा, ज़्यादा लगा देते हैं, और हल्के से थोड़े लाल होते हैं या फिर इस तरह के टमाटर हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर मेरे दस से बारह मिनट लगेंगे और टमाटर अच्छे से कुक हो जाएंगे। तो लो टू मीडियम फ्लेम पर रख दिया है मैंने साइड में पकने के लिए। और अभी इसमें अदरक का टुकड़ा भी डालना है क्योंकि मैं लहसुन डाल चुकी हूँ, अदरक का टुकड़ा बाद में डालेंगे। तो पहले यहाँ पर मैंने ले लिया कॉर्नफ्लोर, यानी कि कॉर्न स्टार्च भी बोल सकते हैं, वन टेबल स्पून। तो यहाँ पर वन टेबल स्पून मैंने कॉर्नफ्लोर ले लिया है। अब इसको हम नॉर्मली पानी, रूम टेम्परेचर का पानी लेंगे और इसे घोल लेंगे। तो यहाँ पर इसे घोल लेते हैं पानी के अंदर। तो इससे बहुत अच्छी चटनी थिक सी हो जाती है हमारी, जैसे हम बाज़ार से खाते हैं ना, बिल्कुल restaurant style में, बिल्कुल वैसी चटनी होती है। कोई यकीन ही नहीं करेगा इस चटनी को आपने घर पे बनाया, इसका टेस्ट ज़बरदस्त आता है माशाल्लाह से।
तो अच्छे से कॉर्नफ्लावर जो नीचे बैठ जाता है, कॉर्न स्टार्च कहते हैं या फिर कॉर्नफ्लावर कहते हैं, इसमें थोड़ी कन्फ्यूज़न होती है बहुत से लोगों को, तो कन्फ्यूज़न पहले मुझे भी होती थी, लेकिन मेरी कन्फ्यूज़न दूर हो गई। अगर ये पैकेट में आता है तो इसे कॉर्न स्टार्च बोल देते हैं, अगर ये खुला हुआ मिलता है तो इसे हरा रोड भी बोल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसके अंदर फ्रूट कलर इसलिए डाला है ताकि हमारी चटनी के अंदर एक प्यारा सा डार्क कलर आए। वैसे तो हमारी ऑलरेडी टमाटर पहले से ही डार्क है, लेकिन यह है थोड़ा सा कलर और लाने के लिए और थोड़ी इसकी शाइनिंग बढ़ाने के लिए हमने इसके अंदर डाल लिया है ऑरेंज फूड कलर। और अब इसे घोल लिया। और ये मैंने अदरक का टुकड़ा जो आपको बताया था, हमें अदरक भी डाल लिया है। हम इसे कोई फ्राई नहीं करेंगे, कोई हम इसके अंदर तड़का नहीं लगाएंगे। मोमो चटनी के अंदर हम डायरेक्टली डाल देंगे इसको अपने टमाटर के अंदर, ताकि जब हम ग्राइंड जार में अपने टमाटर पीसें तो अच्छे से ये इसी के साथ पीस जाए। तो देख लेते हैं हमारी स्किन निकली नहीं निकली टमाटर की। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपनी जो टमाटर की स्किन है अच्छे से इसको निकाल लेंगे और एक बार चला देंगे। अगर नहीं निकलती है तो आप फिर से इसे पका लें ताकि अच्छे से इसकी टमाटर की जो स्किन है वो निकल जाए। तो यहाँ पर ऑलरेडी देख सकते हैं मेरी स्किन यहाँ टमाटर की अच्छे से निकल चुकी है। जैसे मैंने आपको बताया, आपके पास दूसरा ऑप्शन है, आप चाहें तो स्किन समेत ही पीस लें और फिर किसी बड़े से छल्ली के अंदर इसे छान लें, तो सारी स्किन वगैरह जो होती है ऊपर रह जाती है। तो यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, स्टार्टिंग में निकालने का और लास्ट में निकालने का। अगर हम अभी निकाल लेंगे तो इसमें छानने की कोई में ज़रूरत नहीं रहेगी। तो देखिए थोड़ा मैंने इसे थोड़ी देर छोड़ दिया रूम टेम्परेचर पे ताकि थोड़ा बहुत ठंडा हो जाए और फिर हम इसे ग्राइंडर जार में पीस लें। तो यहाँ पर अच्छे से हमारा ये थोड़ा ज़्यादा ठंडा नहीं हो, लेकिन ये अच्छे से पीस सकता है। तो यहाँ पर डाल लेते हैं इसे ग्राइंडिंग जार में और इसे पीस लेते हैं। तो यहाँ पर नमक हम अपना स्वाद अनुसार डालेंगे। अब इसे ग्राइंडिंग जार में पीसने के बाद में कर लेते हैं अब इसे एक बर्तन के अंदर। तो देखिए मोमो चटनी बिल्कुल ऐसी होती है ना, देखिए बिल्कुल वही थिकनेस है, वही शाइनिंग है, बिल्कुल कोई यकीन ही नहीं करेगा आपने इसे घर पे बनाई है। बिल्कुल मार्किट जैसी चटनी बनकर तैयार हो जाती है। अगर आपको लगे थोड़ा मोटा मोटा आ रहा है या कुछ डाउट हो रहा है आपको, तो आप इस चटनी को छान भी सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, channel पे नए हैं तो channel ko subscribe कर देना। और कल मैंने वीडियो नहीं डाली उसके लिए बहुत बहुत सॉरी, मेरे घर मेहमान आ गए थे। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।